हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है ज्ञान अरीना में। मैं हूं निशांत गुप्ता और दोस्तों क्लोज़र के इसी आपके सीरीज़ में अब हम स्टार्ट कर रहे हैं कैप्चर लिस्ट। ठीक है, अभी कैप्चर लिस्ट लिस्ट है क्या? ठीक है, कैप्चर लिस्ट दोस्तों कुछ नहीं है, क्लोज़र आपका जो है रेफरेंस टाइप होता है। ठीक है, तो जब आप इसकी वैल्यूज़ को लेते हैं, ठीक है, तो वो आपका क्या करता है, रेफरेंस टाइप रखता है, जो लास्ट वैल्यू होती है उसको प्रिंट करा देता है। ठीक है, लेकिन हमें क्या चाहिए, हमें आपका इसको कन्वर्ट करना है वैल्यू टाइप में, ठीक है, जो कि कैप्चर लिस्ट के थ्रू होता है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले एग्जाम्पल से। आपको एग्जाम्पल के थ्रू क्लियर करेंगे कि क्या प्रॉब्लम थी, फिर उसको सॉल्व करने के लिए क्या चीज़ हम लेके आए, किस तरह से इम्प्लीमेंट हमने किया। तो सबसे पहले दोस्तों हम दो वेरिएबल बना लेते हैं, एक ए इक्वल ज़ीरो रख लेते हैं और आपका एक बी इक्वल ज़ीरो रख लेते हैं। ठीक है, एक क्लोज़र का डिज़ाइन करते हैं दोस्तों, डिज़ाइन अ क्लोज़र। ठीक है, यहाँ हम ले लेते हैं लेट नाम से आपका न्यू क्लोज़र इक्वल, इसमें दोस्तों हम क्या रखेंगे, कुछ नहीं, सिंपल वैल्यू को प्रिंट करा देंगे। ठीक है, जैसे अगर आप चाहो तो यहाँ पे सिंपल प्रिंट लिखिए, ए लिखिए, कॉमा लिखिए, वी लिखिए। तो हमने क्या किया, इन वेरिएबल की वैल्यू को प्रिंट करा दिया। ठीक है, अब इसको देखने के लिए दोस्तों क्या करेंगे, सिंपल इसको कॉल कर लेंगे पहले, न्यू क्लोजर। ठीक है, और दोस्तों यहाँ पे क्या करेंगे, इसको रन कर देंगे। तो देखते हैं यहाँ पे क्या आउटपुट आता है। देखिए यहाँ पे ज़ीरो ज़ीरो दोनों की वैल्यू आ गई, ए और बी की। ये तो सिंपल दोस्तों प्रिंट हो गया। ठीक है, अब क्या करते हैं दोस्तों, एक एरे बनाते हैं। ठीक है, और उसमें वैल्यू प्रिंट करा के देखते हैं कि क्या रहता है हमारा। चलिए एक डिज़ाइन करते हैं क्लोजर एरे। ठीक है, ये तो सिंगल वैल्यू आपने प्रिंट करा दी, कोई इशू नहीं है, कोई हमें पता नहीं चला कि, कि आपका रेफरेंस टाइप है वैल्यू टाइप, लेकिन जब एरे पे बात करते हैं तो उसमें आपको दोस्तों क्लियर हो जाएगा क्लोजर एरे। ठीक है, क्लोजर एरे बना लेते हैं दोस्तों। तो क्लोजर एरे के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें एरे टाइप उसको डिफाइन करना पड़ेगा। तो एरे के अंदर हम क्या ले रहे हैं दोस्तों, कोई भी वैल्यू हम इसमें डाल नहीं रहे और ना ही कुछ रिटर्न कर रहे हैं। ठीक है, लेकिन आपका इनिशियलाइज किससे कर दिया मैंने, एरे से, ब्लैंक एरे से मैंने इसमें कर दिया। ठीक है, जिसमें आप प्रिंट करा सकते हो, ना वैल्यू आप इसमें एज अ पैरामीटर डाल रहे हो ना रिटर्न कर रहे हो। ठीक है, तो यहाँ पे दोस्तों हम क्या करेंगे, एक वेरिएबल और ले लेते हैं, आइट्रेट कराएंगे क्योंकि फॉर लूप को, तो यहाँ पे हम ज़ीरो ले लेते हैं आई इक्वल टू। ठीक है, और दोस्तों इसको हम क्या करते हैं, फॉर लूप चलाते हैं। ठीक है, फॉर लूप दोस्तों कहाँ से कहाँ तक चलाएंगे, वन पॉइंट वन फाइव तक चला लो। ठीक है, ये आपको I think पता होगा। ठीक है, इसके बारे में डिस्कस नहीं करूँगा ज़्यादा। और दोस्तों क्लोजर एरे जो है, अब उसको क्या करोगे, अपेंड करोगे, अपेंड कोड। ठीक है, प्रिंट में क्या करा दूंगा दोस्तों, यहाँ पे आई।
ठीक है, और यहाँ पे क्या करूँगा दोस्तों, I plus equal one. I hope आपको ये क्लियर हो गया। यहाँ पे क्या हो रहा है, एक फॉर लूप चलाया है। यहाँ पे जो आपका क्लोजर आपने बनाया था, बनाया इन द सेंस आपने डिफाइन किया था, इस टाइप का है आपका एरे क्लोजर, ठीक है। उसमें आपने वैल्यू अपेंड करी, वैल्यू अपेंड में आपने क्या कर दिया, प्रिंट आई कर दिया, जो कि आई की वैल्यू आपकी चलती रहेगी, ठीक है, जो कि आपकी कहाँ हो रही है, यहाँ पे इंक्रीज हो रही है, ठीक है। तो हमें क्या मिलना चाहिए, अगर एक्सपेक्टेड में अगर देखूँ, ठीक है, कि मुझे क्या मिलना चाहिए, तो मुझे मिलना चाहिए दोस्तों, अगर मैं कॉल करता हूँ लेट्स सी क्लोज़र एरे का इंडेक्स अगर ज़ीरो उठाता हूँ, ठीक है, और यहाँ इसको कॉल करता हूँ, तो यहाँ मुझे क्या मिल जाना चाहिए, ज़ीरो, ठीक है। ऐसे ही अगर मैं closure array of let's see मैं थ्री का उठा लेता हूँ, ठीक है, तो मुझे क्या मिल जाएगा दोस्तों, ज़ीरो वन टू थ्री, ठीक है। तो ऐसे ही मुझे और कंजिक्यूटिवली आपको क्या मिल जाएंगी, वैल्यूज़ मिल जाएंगी। लेकिन अगर मैं इसको रन करता हूँ दोस्तों, तो देखिए मुझे क्या मिला, मुझे यहाँ पे मिला आपका फाइव और यहाँ पे भी मुझे मिला फाइव। अब ये ऐसा क्यों हुआ, ठीक है, कि यहाँ पे भी फाइव मिला या इंडेक्स अगर मैं यहाँ पे दोस्तों मान लीजिए थ्री कर देता हूँ, फिर अगर थ्री नहीं, थ्री तो चेक कर लिया, फोर कर देता हूँ, ठीक है, और रन करता हूँ, तब भी दोस्तों मुझे क्या मिल रहा है यहाँ पे, फाइव ही मिल रहा है। क्यों ऐसा क्यों हो रहा है यहाँ पे? क्योंकि दोस्तों आपका जो क्लोज़र होता है वो आपका होता है रेफरेंस टाइप का, ठीक है। क्या आपकी कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं इसकी, या ये डिफाइन किस टाइप से होता है, आपका रेफरेंस टाइप होता है। क्या होता है दोस्तों, क्लोज़र, ये बात ध्यान रखिएगा, ठीक है। लेकिन इस रेफरेंस टाइप से अगर मैं चाहूँ कि मुझे यहाँ पे वैल्यू क्या है डायनेमिकली ऐड करानी कि अगर ज़ीरो हो तो ज़ीरो आए, वन हो तो वन आए, अगर मैं एक्सेस करूँ तो टू हो तो टू आए, थ्री हो तो थ्री आए, ठीक है, तो उसको भी हम यूज़ करेंगे। लेकिन उससे पहले एक एग्जांपल और देख लेते हैं। यहाँ पे हम वेर लेते हैं, उसी को भी सॉल्व करते हैं। C is equal to zero ले लिया, ठीक है, वेर आपका एक और आइकन I D ले लेते हैं डी, ठीक है, इज इक्वल टू ज़ीरो. और दोस्तों यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक और आपका स्मार्ट क्लोज़र नाम से क्लोज़र करते हैं क्रिएट, ठीक है, जो कि आप क्या करेगा, कोई भी पैराथेसिस नहीं ले रहा है और रिटर्न भी आपका क्या कर रहा है, वॉइड कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, सिंपल चाहो तो आप यहाँ पे कुछ भी मत लिखो, अगर लिखना चाहो तो ये भी लिख सकते हो, ठीक है, इट्स डिपेंड ऑन यू, क्योंकि पिछले लेक्चर्स में मैं आपको बता चुका हूँ क्लोजर के लिखने के टाइप्स। यहाँ पे प्रिंट किया मैंने सी कॉमा डी, ठीक है। अगर नॉर्मली मैं यहाँ पे इसको कॉल करूँगा कि स्मार्ट क्लोज़र ये आपका किया है, तो आपको पता ही है दोस्तों क्या वैल्यू आएगी, ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है। लेकिन अगर मैं दोस्तों यहाँ पे इसकी वैल्यू को सी और डी की वैल्यू को चेंज कर देता हूँ यहाँ पे, ये हटा दो, ये हटा दो, आप वैल्यू चेंज कर रहे हो, लेट्स सी मैं यहाँ पर दे देता हूँ सिक्स सिक्स, ठीक है। तो दोस्तों अब मैं इस क्लोज़र को अगर कॉल करूँगा तो मुझे क्या मिलना चाहिए यहाँ पे, ऑब्वियसली सिक्स सिक्स। तो देखते हैं हमें क्या मिलेगा, सिक्स किस सिक्स। क्यों? क्योंकि इस क्लोज़र को कॉल करने के बाद मैंने क्या क्लोज़र को कॉल कर दिया, सी ओ डी की वैल्यू चेंज कर दी, और ये जो क्लोज़र है ये रेफरेंस टाइप है, तो सी ओ डी की जो लास्ट वैल्यू होगी उसको क्या कर रहा है दोस्तों, प्रिंट करा रहा है, ठीक है। तो दोस्तों अगर आप चाहते हो कि ये वाली वैल्यू को ही आप एक्सेस करो क्योंकि आपने क्लोज़र में ये वाली वैल्यू डाल रखी है, तो उसके लिए हमारा इंट्रोड्यूस हुआ है दोस्तों कैप्चर लिस्ट, जो आपका क्या करता है दोस्तों, कॉपी टाइप आपका उसको डिफाइन कर देता है, बनाता नहीं है लेकिन एज अ कॉपी टाइप उसको यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए हम कैप्चर लिस्ट को आपका यूज़ करते हैं, ठीक है, किसमें, क्लोज़र में। तो एक ये तो स्मार्ट था, एक स्मार्टर, स्मार्टर, हाँ ठीक है, स्मार्टर क्लोज़र, ठीक है, नेम से बना लेते हैं, सेम आपकी वही चीज़ रहेगी, ठीक है, नो पैरामीटर नो रिटर्न, ठीक है, इक्वल। अब यहाँ पे दोस्तों काम होगा हमारा, ठीक है, जब हम एंगुलर ब्रैकेट लगा के सी ओ डी कर देंगे तो ये आपका बन जाएगा कैप्चर लिस्ट, ठीक है। यहाँ पे हमने क्या डाल दी है, वैल्यूज़ डाल दी। तो यहाँ क्या होगा, अगर आप दोस्तों प्रिंट कराओगे, ठीक है, सी कॉमा डी, ठीक है, और अगर अभी आप ये कॉल कराओगे तो यहाँ पे आपको क्या मिल जाएगा, सिक्स और सिक्स मिल जाएगा दोस्तों। अगर आप देखोगे सिक्स सिक्स मिल गया, लेकिन अगर मैं इधर कॉस की वैल्यू को चेंज कर देता हूँ, लेट्स सी मैं कर देता हूँ टेन टेन, तो अब मुझे क्या मिलना चाहिए दोस्तों, अभी भी मुझे मिलना चाहिए सिक्स सिक्स, ना कि टेन टेन। इसको रन करा के देखिए क्या मिला, लेकिन मुझे यहाँ पे टेन टेन। अब ये ऐसा क्यों हो गया, मैंने कुछ गड़बड़ कर दी। यस, हमारे क्लोज़र का नेम तो स्मार्टर क्लोज़र है ना दोस्तों। अब देखिएगा दोस्तों यहाँ पे वैल्यू आपकी कितनी प्रिंट होगी, सिक्स सिक्स, और यहाँ पे होनी चाहिए आपकी सिक्स सिक्स। क्यों? क्योंकि आपने वैल्यू चेंज कर दी, उससे फ़र्क नहीं पड़ा, लेकिन यहाँ पे हमने कैप्चर लिस्ट ले रखी है जिसमें जो आपकी सी ओ डी की वैल्यू रही होगी क्लोज़र हमें वही रिटर्न करेगा। बाद में आप चाहें कितना भी उसको चेंज कर दीजिए या मॉडिफाई कर दीजिए दोस्तों, ठीक है। तो आपको क्लियर हुआ कि कैप्चर लिस्ट आपका किस तरह से यूज़ होता है और क्यों होता है, ठीक है। कि आपका जो क्लोज़र का कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं वो आपका होता है रेफरेंस टाइप का, लेकिन अगर आपको एज अ कॉपी टाइप आपको यूज़ करना है तो आप उसको कैप्चर लिस्ट के थ्रू यूज़ कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो आपको आई होप ये चीज़ क्लियर हो गई है। तो चलिए अब हम क्या करते हैं, एक एग्जाम्पल और देखते हैं आपका, ठीक है। एक एग्जाम्पल तो थोड़ी क्लियर होगा, और थोड़ा सा एग्जाम्पल देखते हैं, ठीक है। अब हम बनाते हैं दोस्तों एक क्लोज़र एरे फिर से, ठीक है, वेयर नेम का आप स्मार्ट क्लोज़र एरे, इस नेम से एरे बना ले, क्लोज़र बना लेते हैं आपका, ठीक है, क्लोज़र एरे बना लेते हैं, ये आपका है, ठीक है। तो एरे आ गया, रिटर्न क्या करेगा, कुछ नहीं, ठीक है, ले क्या रहा है ये रिटर्न कुछ नहीं कर रहा है। यहाँ पे आपका इसको इनिशियलाइज कर दीजिए आप ब्लैंक से, ठीक है। और वेयर is equal to एक पैरामीटर ले लो, ऊपर आई लिया था तो यहाँ जे ले लेते हैं, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे हम क्या करेंगे, अपेंड करेंगे क्लोज़र, जो आपने यहाँ पे दोस्तों यूज़ किया था, ये यहाँ पे आपका फाइव फाइव आ रहा था, इसी टाइप से हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे यूज़ करेंगे, ठीक है। तो ले लेते हैं दोस्तों फॉर लूप, ठीक है। यहाँ पे आपका हम कुछ नहीं ले रहे हैं, यहाँ पे आपका वन तो लेके फाइव तक आपकी वैल्यू ले रहे हैं, ठीक है। और दोस्तों यहाँ क्या करेंगे, स्मार्ट क्लोज़र को हम अपेंड करेंगे, ठीक है। यहाँ आप अपेंड करोगे, क्या करोगे दोस्तों, प्रिंट जे, ठीक है। और इधर हम क्या करेंगे, जे की वैल्यू को वन इंक्रीमेंट कर देंगे, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, अगर मैं अब इसको कॉल करता हूँ इंडेक्स टू, ठीक है, तो मुझे यहाँ क्या मिलना चाहिए, पहले हम ये देख लेते हैं। ये रन हो रहा है, एक सेकेंड, हमने यहाँ पे इसको कॉल तो इनिशियलाइज किया ही नहीं, ठीक है। अब इसको करके देखते हैं दोस्तों। अब देखिए आपका आउटपुट आना चाहिए फाइव, ठीक है। यहाँ क्या मिल गया दोस्तों मुझे, फाइव। अब ये ऐसा क्यों हुआ, यहाँ हमने कुछ गड़बड़ कर दी क्या, एक सेकेंड, यहाँ हमने प्रिंट जे कर दिया है, उसका फाइव आ चुका है। वैल्यू चेंज करके देखते हैं, यहाँ पे हम वन कर देते हैं, ऐसा तो नहीं होना चाहिए कहीं पे। ओके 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 दोस्तों, यहाँ पे हमने कैप्चर लिस्ट तो यूज़ करी नहीं है, तो आपका वो वैल्यू कैसे ले लेगा। ये देखिए यहाँ पे मैंने क्या कर दिया, कैप्चर लिस्ट को यहाँ पे इनिशियलाइज कर दिया कि मैं क्या कैप्चर कर रहा हूँ दोस्तों, जे। जे क्या करेगा, एज अ कॉपी वैल्यू आपका यहाँ पे प्रिंट हो जाएगा कि जब भी आप इसको कॉल करेंगे इस पर्टिकुलर इंडेक्स पे तो जे आपको मिल जाएगा, जो कि इसकी उस टाइम पे वैल्यू रही होगी। तो अब मैं रन करके देखता हूँ दोस्तों मुझे क्या मिलता है। ये देखिए वन मुझे मिल गया, ठीक है। ऐसे ही दोस्तों अगर मैं यहाँ पे थ्री कॉल करता हूँ तो देखिएगा मुझे यहाँ क्या मिल जाएगा, थ्री और वन, ठीक है। जो जो आप यहाँ पे इंडेक्स डाल रहे हैं उस इंडेक्स पे पर्टिकुलर उसकी वैल्यू को यहाँ पे फाइंड कर रहे हैं, ठीक है दोस्तों। तो ये है आपका क्लोज़र के अंदर कैप्चर लिस्ट यूज़ करना। और कैप्चर लिस्ट हम क्यों यूज़ करते हैं, क्योंकि हम चाहते हैं क्लोज़र को एज अ कॉपी आपका यूज़ करना, उसको एज अ कॉपी टाइप आपका यूज़ करना, कॉपी वैल्यूज़ को यूज़ करना, क्योंकि ये आपका क्या है, रेफरेंस टाइप होता है, वैल्यू को रेफरेंस करके रखता है, ठीक है दोस्तों। तो I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर में।